हलो दोस्तों मिनाक्षी मेक और यूटुब चैनल पर आप सबको स्वागत है और मैं आपकी दोस्त मिनाक्षी इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगी होम रेमेडिस, मेकप और हेस्टैल एलेड़ वीडियो तो गर्मे शुरू हो गई हैं आपने साथ लाई हैं बहुत सारी प्रॉब्लम इस वीडियो में आप उन सब प्रॉब्लम का सरूशित पाएंगी प्रॉब्लम आपको हो सकती है जैसे टैनिंग की डिहाइड्रेशन की या फिर उपन पोर्स की प्रॉब्लम आपकी स्किन पक बहुत जब स्वाइट आता है या आपका मेकप बिल्कुल ही स्ट से गर्म के सबसे बड़ी प्रॉब्लम जब भी हम मेकप करते हैं तो हमारा मेकप मेंट हो जाता है बिल्कुल भी स्टे नहीं करता है हमारे स्किन पर बहुत जब स्वेटिंग होती है तो यह ट्रिक आपके लिए बनी है जरूर देखेगा बहुत काम आने वाली है क्योंकि य अलो वीरह और भी वहत जूत आफ। गए अनल वीरह आपके मेंटिवार देखेगा है बिल्कुल और देखेग अले मकप करते हैं तो इसे पहले है उपने इसक्यूब को में आपने पैले पैसे क्योंकि लुब करता है अपको जब को मेकपas कर लिए उस से पहले आप यू logar przedstaw जिससे कि आपके जो उपन पोस है वो मिनिमास हो जाएंगे और जो बेस आपका बहुत कमाल का बनेगा इससे स्वेट की प्रॉब्लम भी कही हद तक आपकी कम होगी और जो मेकप है वो लॉंग लास्टिंग हो जाएगा सेकेंड हैच है सुपर डुपर इजी क्योंकि एक इंगेर्स आपके दो प्रॉब्लम को सॉल्फ करने वाला है अगर आप फेस करें हैं डेंटर की प्रॉब्लम या फिर आपकी स्केल्प बहुत ज़दा ओली है तो ये इंगेर्स आपके बहुत काम आने वाला है आपको कि हम हाउस वैस बिल्कुल भी अपने लिए टैम नहीं निकाल पाती स्कें केर करना तो बहुत दूल की बात है तो आप क्या कर सकते हैं इसके लिए इस चिरम यूज कर सकते हैं इस चिरम यूज करने के बाद आपको कोई भी क्रीम य लोशन लगाने के ज़राद नहीं अगर आपके पास असेंचिल ओईल है तो आप इसे मैं आड कर सकते हैं अगर नहीं है तो टोटली ओप्शनल है मत कीज़े स्किप कर दीजिए आपका सिरम बनके रेडी हो चुका है आपको कोई भी एम्टी बॉटल या फिर कांच का कंटेनर है तो इसके अंदर इसको फेल करके रख देना है फ्रीजर के अंदर मेरे पास नहीं था तो मैंने आप ए गुलावरी का जो बॉटल है बोली लिया इसको रख लिया है जब य बॉट ज़्यादा बेनिफिशल आपकी इसके अपने श्रम फेल नहीं इसके अदर को बहुत ज़रा नुकसान पहुचा सकते है इसके अंदर हमने रोस वोटर का यूजर को रख लाएगा आपकी स्कीन को बॉलाइगा आपकी स्कीन को हाइड़ेट रखेगा ऐलोविरा जल प्रोटेक्ट रखेगा जो दाग दब्याक्ती स्कीन पर हो चुकी है उनको कम करेगा वितामिन A का जो कैप्सुल है आपकी स्कीन से लिंकल और फायर लैंस को रिड्यूस करेगा इसके अंकर हमने गुर्वाइस का अशेंचल और वितामिन C वाला जो आपकी स्कीन को करेगा अपकी स्कीन यंगर दिखाई देगी इसके अंदर चौर इंगर बेस्ट है बहुत अच्छा सिरम बन के तयार हुआ है यह 100% नेचुरल और पॉकेट फैंटी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते में वीडियो को और सब्स्क् अच्छी वीडियो आने वाली है आपको भी मिस नहीं करें उनमें से फोर्थ हैक है उन लेडिस या उन लगल्स के जिनकी स्कीन बहुत ज़दा डिहाइडेट हो चुकी है हाइडेट कर देगा यह पेस्पैक इस फेस्पैक पो आप डेली लगा सकते हैं हांजी डेली ऐसा भ बहुत ही ज़दा माइड है और हाइड्रेट रखेक आपकी स्कीन को विल्कुल बेड्राय नहीं करेगा जो स्कीन होते हैं वो रूखी सूखी सी महसूस करते हैं आप तो आप क्या कर सकते हैं यह हनी और लैमन का फेस्पैक लगा सकते हैं जो अब हमने बनाया अबी तो आपको क्या करना है कोई भी कंटेनर लेना है इस तरीगे से और उसके अदर फिल कर लिया है यहां मैंने गुट बाइप का जो खाली अदर फिल कर लिया इसको आप यह जो फेस्टेक है आप कभी भी लगा सकते हैं दिन में ऐसे कोई नहीं है इसक अब से रोज लगा सकते हैं इसका कोई भी हामफोल इंपक्ट नहीं होने वाला क्योंकि यह सुथता नहीं है अब हमी है इसके अदर तो आप इसे रोज लगा सकते हैं और अपना बागी कुछन का काम करते रहिया अगर आपको एक लियर पतला लग रहा रहा है तो आप दो अपनी नेक को कभी भी अवयड मन कीजिए नेक पे सबसे पहले एजिंग आती है तो बस आपको 20-25 मिनिट इसको छोड़ दे रहा है और इसके बाद आपको नॉर्मल वोर्टर से वाश कर ले रहा है तो इसके बढ़ बढ़ जाती है मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी जब तो वीडियो आपको कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कोई सजेशन हो तो भी मुझे बता सकते हैं मैं ज़रूर इंप्रूमेंट लाने की कोशिश करूंगी अपनी चैनल पर और आपको अगर किसी टॉपिक के अप़र स्पेशली वीडियो चाहिए तो म मैं भी बना के दूँगी आपको और वीडियो का अच्छा लगा हूँ तो लाइक शेयर सिस्क्राइब करना मत भूलिएगा